आज हम डिस्कस करेंगे physical properties of haloalkane and haloarenes. तो सबसे पहले आती है इनकी फिजिकल स्टेट, कि जो आपके हेलो एल्केन और हेलो एरीन्स हैं वो किस स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं। तो जो आपके एल्काइल हैलाइड हैं या फिर हेलो एल्केन हैं, ये सभी क्या हैं, कलरलेस। लेकिन कलरलेस ये कब हैं, जब ये अपनी प्योर स्टेट में होंगे। कुछ आपके ब्रोमाइड हैं और कुछ आयोडाइड्स ऐसे भी हैं, जब हम उन पर लाइट डालते हैं तो वो कलरलेस से क्या हो जाते हैं, कलर्ड हो जाते हैं। जो आपके स्मॉल एल्काइल हैलाइड्स हैं वो सभी गैसेस हैं, ठीक है। और जो हाइयर मेंबर्स हैं जो आपके हेलो एल्केन और हेलो एरीन्स के, वो किस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, लिक्विड और सॉलिड स्टेट में। तो आपका जो सब्सटेंस है वो किस फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा ये डिपेंड करता है उनके बीच के फोर्सेस पर। अगर फोर्सेस स्ट्रॉन्ग हैं तो लिक्विड या सॉलिड फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, और अगर फोर्सेस कैसे हैं, वीक हैं, तो किस फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, गैसियस फॉर्म में। तो ये हम अभी आगे डिस्कस करेंगे कि ये जो फोर्सेस हैं किस बात पे डिपेंड करते हैं। इसी तरह से जो आपके क्लोरोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन, आयोडोबेंजीन, ये आपके लिक्विड हैं, ठीक है, ये लिक्विड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। अब बात आती है बॉइलिंग पॉइंट की। तो जो आपके हेलो एल्केन और हेलो एरीन्स हैं उनके बीच में जो फोर्सेस हैं वो कौन-कौन से हैं, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शंस और van der Waals forces. Dipole dipole interaction के बारे में आपको पता है, जैसे ये आपका हेलो एल्केन है आर एक्स, ये दूसरा मॉलिक्यूल है आर एक्स। हेलोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है तो इस पर चार्ज नेगेटिव और आर पे चार्ज पॉजिटिव। तो यहाँ पर क्या क्रिएट हुए हैं, ये डाइपोल, ठीक है, डेल्टा पॉजिटिव और डेल्टा नेगेटिव। तो एक मॉलिक्यूल का जब पॉजिटिव एंड दूसरे मॉलिक्यूल के नेगेटिव एंड को अपने साथ इंटरेक्ट करेगा तो यहाँ पर जो इंटरेक्शन आएँगे उन्हें हम क्या बोलेंगे, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन। तो हेलो एल्केन में एक तो आपके डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन है और कौन से इंटरेक्शन है, van der Waals forces. Van der Waals forces आपके यूनिवर्सल फोर्सेस हैं। तो यूनिवर्स में जो भी दो पार्टिकल होंगे उनके बीच में ये फोर्स ज़रूर होगा, ठीक है। और ये जो फोर्स है ये डिपेंड करता है साइज़ और मास पर। सब्सटेंस का जितना मास और जितना ज़्यादा साइज़ होगा ये फोर्सेस उतने ही ज़्यादा होंगे। चलिए एक एग्जांपल ले लेते हैं इसके लिए। जैसे मीथेन है, फ्लोरोमीथेन है, क्लोरोमीथेन, ब्रोमोमीथेन और आयोडोमीथेन। तो यहाँ पर जो आयोडोमीथेन है इसका साइज़ है सबसे बड़ा, क्योंकि आपको पता है कि जब हम फ्लोरीन से आयोडीन की तरफ जाते हैं तो साइज़ क्या होता है, बढ़ता है। तो यहाँ पर देखिए जो आयोडोमीथेन है उसका 315 केल्विन है। क्यों है? क्योंकि इसका साइज़ ज़्यादा है, इसका मास ज़्यादा है, जिसके कारण इसमें जो वंडरवाल फोर्सेज हैं उनका मैग्नीट्यूड ज़्यादा है। और वंडरवाल फोर्सेज का मैग्नीट्यूड अगर ज़्यादा है तो इसका बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होगा, सबसे ज़्यादा होगा। The boiling point increase with increase in alkyl group. उसी तरह से अगर आपकी जो हाइड्रोकार्बन चेन है वो भी बढ़े तो भी वंडरवाल फोर्सेज बढ़ेंगे। जैसे आपका क्लोरोइथेन है, इसमें देखिए तीन कार्बन है, इसमें दो कार्बन है और फर्स्ट वाले में कितना कार्बन है, केवल एक कार्बन। तो जो आपका क्लोरोप्रोपेन है, लास्ट वाले क्लोरोप्रोपेन है, इसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा होगा क्योंकि इसका साइज़ ज़्यादा है, साइज़ ज़्यादा है तो वंडरवाल फोर्सेस भी ज़्यादा होंगे। उसके बाद ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज़ होगा जब ब्रांचिंग इंक्रीज़ होगी, ठीक है, क्योंकि जो वंडरवाल फोर्सेस हैं वो ब्रांचिंग जब होगी तो क्या हो जाते हैं, डिक्रीज़ हो जाते हैं। आप यहाँ पर एग्जांपल देखिए, ये है आपका क्लोरोब्यूटेन, ठीक है, और ये है आपका टू मिथाइल वन क्लो, वन क्लोरो और टू मिथाइल प्रोपेन। तो यहाँ पर देखिए दोनों का फॉर्मूला बिल्कुल सेम है, लेकिन जो सेकंड एग्जाम्पल है इसमें ब्रांचिंग है और ये एक ऐसी चेन है, स्ट्रेट चेन है। तो जब ब्रांचिंग होगी तो वंडरवाल फोर्सेस क्या हो जाएंगे, वीक हो जाएंगे। तो यहाँ पर जो ये सेकंड एग्जांपल है इसका बॉइलिंग पॉइंट होगा 342 केल्विन और जो फर्स्ट एग्जांपल है वो क्या होगा, इसका बॉइलिंग पॉइंट होगा 351.5 केल्विन। क्योंकि जब भी ब्रांचिंग होती है तो जो सरफेस एरिया है वो कम हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर दो मैं मॉलिक्यूल्स को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ एक स्ट्रक्चर से। अब आप देखिए ये है बिल्कुल स्ट्रेट चेन, इनका सरफेस ज़्यादा कांटेक्ट में आएगा एज़ कंपेयर टू जिसमें क्या है, ब्रांचिंग है। और जो वंडरवाल फोर्सेज है वो सरफेस पे ही डिपेंड करता है, जितना ज़्यादा सरफेस कांटेक्ट में होगा तो फोर्सेज ज़्यादा होंगे, ठीक है। तो ये जो पहले वाला केस है जिसमें चेन बिल्कुल कैसी है, स्ट्रेट, तो इसमें वंडरवाल फोर्सेज ज़्यादा होंगे और इसमें वंडरवाल फोर्सेज कम होंगे। अब यहाँ पर देखिए ये आइसोमर्स हैं यहाँ पर ब्रोमोब्यूटेन के, ठीक है। तो ये जो पहला एग्जाम्पल है आपका, पहला आइसोमर है, ये चेन बिल्कुल देखिए स्ट्रेट है, ठीक है। इसके बाद इसमें एक मिथाइल ग्रुप ब्रांचिंग में आ गया, जो सेकंड आपका आइसोमर है, जो थर्ड आइसोमर है उसमें और भी ज़्यादा ब्रांचिंग हो गई। तो थर्ड वाले में ब्रांचिंग सबसे ज़्यादा है तो इसमें वंडरवाल फोर्सेस सबसे वीक हैं और इसका बॉइलिंग पॉइंट भी होगा सबसे कम। तो देखिए कितना है, थ्री फोर सिक्स केल्विन, ठीक है। और जो स्ट्रेट चेन वाला है इसमें वंडरवाल फोर्सेस ज़्यादा होंगे तो इसका बॉइलिंग पॉइंट भी कैसा होगा, ज़्यादा होगा, थ्री सेवन फाइव केल्विन। उसी तरह से अगर हेलोजन ग्रुप हम इंक्रीज़ करेंगे, देखिए पहले में एक हेलोजन है, दूसरे में दो हैं, तीसरे में तीन है और चौथे में चार है, उससे भी क्या होगा, जो आपका मॉलिक्यूल है उसका साइज़ बढ़ेगा और बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होगा, इंक्रीज़ होगा। तो C C L four carbon tetrachloride का बॉइलिंग पॉइंट देखिए सबसे ज़्यादा है 350, और C S three C L का बॉइलिंग पॉइंट कम है 249। तो हेलोजन ग्रुप अगर बढ़ेंगे तो बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होगा, बढ़ेगा। अब हम बात करते हैं हेलो एरीन्स की। तो हेलो एरीन्स में देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है आयोडोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन, क्लोरोबेंजीन, फ्लोरोबेंजीन और सिंपल बेंजीन। तो यहाँ पर जो आयोडोबेंजीन है आप देखिए इसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा है। तो क्यों है इसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा? क्योंकि इसमें क्या प्रेजेंट है, आयोडीन, जिससे जो आपका फर्स्ट मॉलिक्यूल है इसका मास और इसका जो एरिया होगा वो सबसे ज़्यादा होगा, जिसके कारण इसमें जो वंडरवाल फोर्सेज हैं उनका मैग्नीट्यूड भी होगा, क्या होगा, सबसे ज़्यादा होगा। और जो सिंपल हाइड्रोकार्बन है इसमें कोई हेलोजन नहीं है, ठीक है, तो इसमें जो वंडरवाल फोर्सेज होंगे सबसे कैसे होंगे, वीक होंगे, तो इसका बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होगा, सबसे कम होगा, लिस्ट होगा। अब अगर मैं आइसोमर्स की बात करूं, डाइक्लोरो बेंजीन्स की बात करूं मैं, तो यहाँ पर ये देखिए ये ऑर्थो आइसोमर है, ये मेटा है और ये कौन सा आइसोमर है, पैरा। आपको पता लग गया होगा अब तक ऑर्थो मेटा पैरा किसे बोलते हैं हम। तो इसमें आप देखिए बॉइलिंग पॉइंट में तो कोई खास चेंज नहीं है, four five three kelvin, four four six kelvin और फोर फोर एट केल्विन, क्योंकि इनमें लगभग जो वंडरवाल फोर्सेज हैं उनका मैग्नीट्यूड क्या है, एक जैसा है। लेकिन अगर मैं मेल्टिंग पॉइंट की बात करूं तो मेल्टिंग पॉइंट पैरा आइसोमर का सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो जो मेल्टिंग पॉइंट है वो मेनली डिपेंड करता है क्लोज पैकिंग पे, कि जो मॉलिक्यूल्स हैं आपके वो क्लोजली पैक्ड हैं क्या नहीं, ठीक है। तो जो आपका ये है पैरा वाला आइसोमर, ये आइसोमर क्या हो सकते हैं, क्लोजली पैक्ड हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जो ग्रुप्स हैं क्लोरीन वो इस तरह से अरेंज हैं कि दो मॉलिक्यूल क्या हो सकते हैं, अच्छी तरह पैक हो सकते हैं। तो क्लोज पैकिंग होएगी आपके पैरा आइसोमर्स में। लेकिन अगर मैं ऑर्थो, ये ऑर्थो और अगर मेटा वाले की बात करूँ तो इनमें क्लोज पैकिंग नहीं होगी, क्योंकि जब इनमें पैकिंग होगी तो ये ग्रुप्स हैं ये एक दूसरे को हिंड्रेंस क्रिएट करेंगे, जिससे क्या होगा, पैकिंग क्लोज नहीं होगी और मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा, कम होगा, ठीक है। तो जो पैरा आइसोमर है उसका जो मेल्टिंग पॉइंट होगा वो सबसे ज़्यादा होगा। क्यों होगा? क्योंकि उसमें क्या है, क्लोज पैकिंग है। अब बात आती है डेंसिटी। आप सभी को पता है डेंसिटी क्या होती है, mass per unit volume. Mass बढ़ेगा तो डेंसिटी भी क्या होगी, बढ़ेगी। तो density increase with increase in size and mass of the halogen group. यहाँ पर देखिए क्लोरोप्रोपेन है, ब्रोमोप्रोपेन है और ये है आपका आयोडोप्रोपेन। तो आयोडोप्रोपेन का देखिए डेंसिटी सबसे ज़्यादा है, क्यों है? क्योंकि इसमें आयोडीन प्रेजेंट है और आयोडीन का मास क्या होगा, सबसे ज़्यादा होगा। मास ज़्यादा होगा तो डेंसिटी भी ज़्यादा होगी। बट लेकिन with increase in alkyl group density decrease. अब यहाँ पर देखिए मिथाइल ग्रुप है, ये इथाइल ग्रुप है और ये क्या है, प्रोपाइल ग्रुप। एल्काइल ग्रुप बढ़ रहा है तो मास बढ़ रहा है और वॉल्यूम भी बढ़ रहा है, क्योंकि ज़्यादा जगह घेरेगा आपका एल्काइल ग्रुप, ठीक है। तो जब हम एल्काइल ग्रुप को बढ़ाएंगे तो मास भी बढ़ेगा और क्या बढ़ेगा, वॉल्यूम भी बढ़ेगा। लेकिन मास में जो इंक्रीज होगा वो तो होगा कम और वॉल्यूम में जो इंक्रीज होगा वो होगा ज़्यादा। ये बात समझनी है आपने, मास भी बढ़ेगा वॉल्यूम भी बढ़ेगा, ठीक है, लेकिन मास में इंक्रीज होगा लेस और वॉल्यूम में इंक्रीज होगा ज़्यादा। तो इफेक्ट किसका होगा ज़्यादा, वॉल्यूम का, ठीक है। वॉल्यूम अगर ज़्यादा बढ़ेगा तो डेंसिटी देखिए क्या होगी, डिक्रीज होगी, क्योंकि वॉल्यूम और डेंसिटी क्या है, एक दूसरे के इन्वर्सली है। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है कि एल्काइल ग्रुप अगर बढ़ेगा तो डेंसिटी क्या होगी, डिक्रीज होगी। यहाँ पर आपको एग्जाम्पल में भी दिखा रखा है। इसके बाद आता है आपका dipole moment. Dipole moment decrease होगा विद इंक्रीज इन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ठीक है, ये आपको पता है। जैसे फ्लोरीन है, फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा है, ठीक है, यहाँ पर डिक्रीज नहीं इंक्रीज लिखो, हाँ सॉरी डिक्रीज, डिक्रीज है तो ठीक है, ठीक है, ओके। डाइपोल मोमेंट डिक्रीज होगा विद डिक्रीज इन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। तो फ्लोरीन की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो है सबसे ज़्यादा। तो अगर आपका फ्लोरीन प्रेजेंट है किसी भी कंपाउंड में आर एफ, तो ये क्या होगा आपका, इसका डाइपोल मोमेंट क्या होगा, सबसे ज़्यादा होगा, क्योंकि जो डाइपोल मोमेंट है वो किस पे डिपेंड करता है, क्यू इंटू डी। क्यू क्या है आपका चार्ज, ठीक है। अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होने के कारण फ्लोरीन क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन्स को ज़्यादा अपनी ओर खींचेगा, तो ज़्यादा चार्ज आएगा इस पर, क्यू, क्यू का मैग्नीट्यूड ज़्यादा होगा, और क्यू का मैग्नीट्यूड ज़्यादा होगा तो डाइपोल मोमेंट भी ज़्यादा होगा। तो इसका मतलब ये है कि जो एल्काइल फ्लोराइड्स हैं उनका जो डाइपोल मोमेंट है वो क्या होना चाहिए, सबसे ज़्यादा होना चाहिए। लेकिन जो एक्चुअल ऑर्डर है वो ये है R C L. R C L का डाइपोल मोमेंट सबसे ज़्यादा है और आर एफ से भी ज़्यादा है। तो ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जो क्लोरीन है उसका जो साइज़ है वो फ्लोरीन से कैसा है, ज़्यादा है। और जब हम डाइपोल मोमेंट कैलकुलेट करते हैं तो यहाँ पर एक दूसरा फैक्टर भी है जो है डी। डी क्या है, distance between halogen and carbon. तो हेलोजन का साइज़ ज़्यादा है तो डी भी क्या होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है। तो ये रीज़न है, ये हम वैसे हमने पहले भी डिस्कस करा है जब हमने नेचर करी थी, आ, क्या बोलते हैं, आ, इसकी एल्काइल हैलाइड की, haloalkane में जो सी एक्स है उसकी क्या नेचर है उसमें भी हमने ये डिस्कस किया था। तो आर सी एल की ज़्यादा क्यों है या फिर कह सकते हैं आर एफ की कम क्यों है, it is due to very small size of fluorine which overweights the effect of greater electronegativity. तो यहाँ पर आप देखिए C S three C L, C S three F, C S three B R और सी एस थ्री आई, इनका डाइपोल मोमेंट दे रखा है। तो C S three C L का डाइपोल मोमेंट सबसे ज़्यादा है। अगर हम आइसोमेरिक डाइक्लोरोबेंजीन्स की बात करें, ये आपके डाइक्लोरोबेंजीन्स हैं, तो इनका डाइपोल मोमेंट कैसे कैलकुलेट होगा, देखिए X square plus X square plus two X square cos theta. What is X? X हैं आपके जो यहाँ पर सी सी एल बॉन्ड है ना, इनके डाइपोल मोमेंट, और थीटा क्या है, इनके बीच का एंगल। जैसे यहाँ पर देखिए, जो फर्स्ट आइसोमर है, यहाँ पर जो थीटा है उसकी वैल्यू होगी 180 डिग्री, ठीक है। तो कॉस 180 डिग्री की वैल्यू होती है माइनस वन, तो अगर मैं इसको सॉल्व करूँगा तो म्यू बराबर कितना आएगा, जीरो। तो जो ये पहला आइसोमर है इसका डाइपोल मोमेंट कितना है, जीरो, ठीक है। उसी तरह से आपका ऑर्थोडाइक्लोरोबेंजीन और मेटा डाइक्लोरोबेंजीन का भी हम क्या निकाल सकते हैं, डाइपोल मोमेंट निकाल सकते हैं।
उसके बाद आती है इनकी सॉल्युबिलिटी। जो एल्काइल हैलाइड्स हैं ये इनसॉल्युबल हैं वाटर में, क्योंकि जो हाइड्रेशन एनर्जी रिलीज होती है वो इनसफिशिएंट होती है किसके लिए, to break the hydrogen bond between water molecule. These are soluble in non polar solvent like ether, benzene and chloroform. जो आपका आर एक्स हैं ये इनसॉल्युबल हैं, क्या है आपके, इनसॉल्युबल इन वाटर। कंडीशन क्या है सॉल्युबिलिटी के लिए, देखिए ये आपका वाटर मॉलिक्यूल्स हैं जिनके बीच में कौन सी बॉन्डिंग है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है। यहाँ मैंने डिसॉल्व कर दिया आर एक्स, आर एक्स क्या आपका एल्काइल हैलाइड। अब जब हमने आर एक्स को वाटर में डिसॉल्व किया तो आर एक्स और वाटर में क्या होगी, इंट्रैक्शन होगी। ओके, तो इस इंट्रैक्शन से जो एनर्जी रिलीज होगी उसे हम बोलेंगे हाइड्रेशन एनर्जी। अब ये हाइड्रेशन एनर्जी अगर वाटर मॉलिक्यूल के बीच में जो हाइड्रोजन बॉन्ड प्रेजेंट है इनको तोड़ देगी तो आर एक्स क्या हो जाएगा आपका, वाटर में डिसॉल्व्ड हो जाएगा। लेकिन इस केस में जो हाइड्रेशन एनर्जी निकलती है, हाइड्रेशन एनर्जी जो निकलती है वो कैसी निकलती है, बहुत कम, लेस, जो कि इनसफिशिएंट होती है हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ने में जो वाटर वाटर के बीच में। तो जब हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं टूटेंगे तो आपका जो आर एक्स है वो वाटर में डिसॉल्व नहीं होगा। तो ये कंडीशन है कि इतनी एनर्जी निकलनी चाहिए कि जो हाइड्रोजन बॉन्ड है वाटर के बीच में टूट जाए, तभी वो, तभी आर एक्स क्या हो सकता है, आपके वाटर में डिसॉल्व हो सकता है। लेकिन ये सॉल्युबल हैं आपके किसमें, नॉन पोलर सॉल्वेंट में, लाइक ईथर, बेंजीन और क्लोरोफॉर्म में, क्योंकि वहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्ड जो कि वाटर के केस में था वो प्रेजेंट नहीं होते, वहाँ वीक बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं। इसके बाद आती है इनकी स्टेबिलिटी। तो जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है वो सी एफ की सबसे ज़्यादा है, ठीक है, और सी आई की क्या है, सबसे कम। तो R F is the most stable क्योंकि आर एफ, अ, का जो बॉन्ड है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। Alkyl iodide on standing become violet. जो आपके आयोडाइड्स हैं अगर उन्हें हम ऐसे ही रख दें तो उनका कलर चेंज हो जाता है, वो हो जाते हैं violet because of decomposition in the presence of light. तो जो आपके आयोडाइड्स हैं उनकी जो स्टेबिलिटी है वो कैसी है, सबसे कम है आयोडाइड्स की। तो यहाँ पर देखिए जैसे हम इसको लाइट की प्रेजेंस में रखते हैं आयोडाइड की, तो एल्केन बना लेते हैं और कौन सी गैस निकल जाती है, आयोडीन। उसके बाद आते हैं इनफ्लेमेबिलिटी। जो ऑर्गेनिक हैलोजन्स कंपाउंड हैं these are inflammable in nature, ठीक है, ज़्यादा ज्वलनशील नहीं है। These don't catches fire easily, ये आसानी से आग नहीं पकड़ते, इसलिए इनका यूज़ किया जाता है एक्सटिंग्विशर में, ठीक है, आग बुझाने में इनका यूज़ किया जाता है। और जो आपका कार्बन टेट्राक्लोराइड है इसे मार्केट में पायरीन के नाम से बेचा जाता है, ठीक है, और ये कहाँ आता है आपका, आग बुझाने में। नेक्स्ट टाइम हम करेंगे chemical properties of haloalkane and haloarenes.